साथियों स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Dr. Lokesh Bali, आप सभी का साथियों रात 9 बजे क्लास में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज साथियों आप सभी को पता है नया सत्र हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन नए सत्र से पहले मैं ऐसी सभी संशयें जो आपके दिमाग में हैं उन सभी संशयों पर से पर्दा हटाना चाहूंगा जो आपके एग्जाम को बाधित करती हैं। तो साथियों स्वागत है आप सब दोस्तों का। क्या हाल चाल है, कैसे हो सबके सब? आ जाइए फटाफट से, कैसे हो? आ जाओ बेटा। हाँ, तो ये है साथियों पूरा लेखा जोखा जोखा, और आज हम चार मुद्दों पर बात करेंगे। टॉपिक क्या पढ़ेंगे इससे पहले मैं आपको ये बतलाऊंगा कि जो यूजीसी नेट की जो एग्जाम है साथियों उसको कैसे पढ़े, खासकर जो पेपर वन का जो माइंड सेट होने वाला है, क्योंकि आप सभी को पता है हर एग्जाम पिछले एग्जाम के मुकाबले अपने लेवल में बदलाव कर देती है। तो साथियों आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि पेपर वन की पढ़ाई कैसे करते हैं, कैसे आप किस माइंड सेट के साथ आप पढ़ोगे कि आपको पेपर वन में अच्छे अंक प्राप्त हों। ये बहुत जरूरी चीज है, ध्यान से रखने की बात है, क्योंकि पेपर वन की ठीक से पढ़ाई करोगे तभी जाकर आप 40 से प्लस क्वेश्चंस कर पाओगे। एक बात। दूसरी बात है साथियों कि पेपर वन में मैं क्या माइंड सेट होना चाहिए, आपका किस तरीके का माइंड मैपिंग होनी चाहिए, आपका क्या माइंड सेट होना चाहिए पेपर वन की तैयारी के लिए, ये बहुत जरूरी चीज है। एक तो क्या कि कोई व्यक्ति बीच बीच में से उठा उठाकर चीजों को पढ़ रहा है या किस तरीके से पढ़ना चाहिए, एक तो इस पर चर्चा करेंगे। दूसरा हम बात करेंगे जो दिसंबर 2024 के एग्जाम कब होनी है, क्योंकि आप में से अधिकांश स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर एग्जाम में तो दो ही महीने बच रहे हैं, एग्जाम में तो तीन महीने ही बच रहे हैं, एग्जाम में तो सब लोगों को लग रहा है कि एग्जाम में तीन महीने बच रहे हैं, और खुद को चतुर समझकर हमारे पास कॉल और एसएमएस कर रहे हैं। इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। इसके बाद में चर्चा करेंगे साथियों जून 2024 का रिजल्ट कब तक आएगा, ऐसे तमाम पहलुओं पर हम बात करेंगे। ओके, शुरू करते हैं साथियों एक ही चीजों पर बात करना। हाँ चलिए, आजा, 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 आजा। आज साथियों ईवा आ गई हमारे साथ। ये इधर देखो, देखो कैसे इधर लिखना चाहती है ये। हाँ देखो, ये लिखना, ऐसे लिखना चाहती है ये लड़की, ये लड़की, ए, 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 ऐसे लिखना चाहती है, नहीं मान रही बिल्कुल। ये रही बहुत चुलबुली हो रखी है बिल्कुल। हाँ देखो कैसे हो रखी है, आज डॉन हो रखी है, डॉन। हाय कर दे ये हवा, हेलो ईवा, वो हेलो हेलो हेलो, पेन नहीं, पेन नहीं, पेन नहीं। अब जाइए नीचे के लिए। चलिए तो साथियों इसी चीजों पर हम लोग चर्चा करेंगे। हाँ काफी दिन बाद ईवा आई है, आप लोगों को मैंने काफी दिन बाद ईवा मिलाई है। इकोनॉमिक्स की क्लास आज साढ़े नौ बजे से है। आज से क्लास मैंने जैसा कि वादा किया था कि सर की तबीयत खराब हो रही थी तो इसलिए क्लास ले नहीं पाए, वायरल हो गया था। आजकल पता है डेंगू वायरल का बहुत तगड़ा प्रभाव चल रहा है, तो सर को वायरल हो गया था इसलिए क्लास नहीं हुई। लेकिन आज साढ़े नौ बजे इकोनॉमिक्स की क्लास है और डेली कितने बजे रहेंगी इकोनॉमिक्स की क्लास मैं बता दूं। इको की class, ECO eco class time से सात टू नाइन पी एम, यानी सात बजे से लेकर नौ बजे तक ये क्लास होने वाली है। शाम को सात से नौ ये क्लास होने वाली है, ठीक है। आज रात को साढ़े नौ बजे क्लास है, तुम जाके देख लेना। मेरी क्लास इसी टाइम पर होनी है। तो सबसे पहले मैं आपका पर्दा उठाना चाहूंगा कि दिसंबर 2024 की एग्जाम कब होगी। जैसा कि आप सभी को पता है, ध्यान से सुन लीजिए, आप सभी को पता है साथियों, जून एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया और उसके बाद में री एग्जाम हुई थी जो साथियों सितंबर के फर्स्ट वीक तक हुई थी, यानी जस्ट अभी चार पांच तारीख को ही एग्जाम कंप्लीट हुई। तो अगर ये एग्जाम लेट हुई है तो जाहिर सी बात है इस एग्जाम की आंसर की में भी समय लगेगा, रिजल्ट आने में भी टाइम लगेगा, फिर फॉर्म अप्लाई करवाए जाएंगे नेक्स्ट एग्जाम को। तो मेरा ऐसा मानना है कि ये एग्जाम जो अगली एग्जाम दिसंबर 2024 की एग्जाम दिसंबर में ना होकर या तो दिसंबर के बिल्कुल लास्ट वीक में शुरू होंगी और जनवरी तक जाएंगी। मैं ये मानता हूं कि लास्ट वीक में शुरू होंगी और जनवरी तक जाएंगी। ये मान लो कि आप ये एग्जाम कम से भी कम एक महीना तो डिले होंगी होंगी, ये मान के चलिए आप पंद्रह बीस दिन एक महीना ये डिले होंगी, तो ये मान लो कि लगभग जनवरी तक ये साथियों एग्जाम होने वाली है। या ऐसा कर सकते हैं कि दिसंबर के बिल्कुल लास्ट वीक तक ले जाएं। तो अब हमारे पास कितना समय बचा है? हमारे पास सितंबर है, अक्टूबर है, नवंबर है और दिसंबर है, यानी सीधे सीधे चार माह का तो समय है अगर एग्जाम डिले नहीं भी हुई है तो, ठीक है। तो लगभग चार माह का समय है अगली एग्जाम की तैयारी करने के लिए।
<coughs> अब एक और सबसे ताजा <coughs> सॉरी सॉरी <coughs> एक और स... <coughs> एक और जो सबसे ताजा सवाल पूछा जाता है, जून 2024 का रिजल्ट कब आएगा? देखिए साथियों, अभी चार तारीख को ही जून दो जून की एग्जाम कंप्लीट हुई है। सबसे रिजल्ट आने से पहले यूजीसी हमेशा आपको आंसर की में ऑब्जेक्शन का समय देती है, यानी कि रिजल्ट आने से पहले आपके सामने आंसर की डाली जाएंगी। फिर आपसे पूछा जाएगा कि अगर आपको किसी आंसर में कोई ऐतराज है, ओके, अगर कोई ऐतराज है आपको तो आप साथियों उसमें अपनी ऐतराज दर्ज करा सकते हो और उसके बाद में साथियों रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो अभी एक बार आंसर की आएगी और उसके बाद में यानी ये कह मानकर चलते हैं कि अक्टूबर के मंथ में आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, लगभग अक्टूबर तक तो मान के चलो कि आपका रिजल्ट आ जाएगा और उसके बाद ही साथियों नेक्स्ट एग्जाम के फॉर्म भरे जाएंगे। तो मैंने डिसाइड कर लिया कि अक्टूबर में रिजल्ट आ जाएगा, सितंबर चल रहा है, अक्टूबर में रिजल्ट आ जाएगा, अक्टूबर लास्ट तक। दिसंबर की एग्जाम लगभग जनवरी में जाएगी। अब पेपर दो सबसे बड़े सवाल बच गए, पेपर वन को कैसे पढ़ें और पेपर वन में क्या माइंडसेट होना चाहिए। अब एक बात ध्यान, धैर्य और गौर से समझने की कोशिश करो। मैं ये क्लास आपके लिए क्यों लेकर आया हूं? मेरा हमेशा मानना है कि युद्ध में जाने से पूर्व अभ्यास में बहाया गया पसीना युद्ध में बहने वाली रक्त की मात्रा को कम करता है। मैं रिसर्च का स्टूडेंट हूं तो मैं हाइपोथीसिस का मतलब जानता हूं कि हमको हर चीज का हाइपोथीसिस होना चाहिए, यानी हमको एक प्लानिंग के साथ ही आगे बढ़ना है। इसलिए मैं आपके सामने प्लानिंग लेकर आया हूं कि क्या माइंडसेट अगर आप रखोगे तो इस एग्जाम को आसानी से पास करोगे। क्योंकि मेरे इस बैच में कुछ बच्चे ऐसे हैं जो पहले से ही जुड़े हुए हैं, लेकिन कुछ बच्चे फ्रेशर आए हैं जो मुझे अभी एक दो दिन से ही देखने लगे हैं। खासकर उनको समझाना भी बहुत जरूरी है और जो मेरा विजन होता है एग्जाम को लेकर, उस विजन पर बात करना भी साथियों जरूरी है। इसलिए ए पगली छोरी पिंकी साहू, क्लास क्यों नहीं चल रही कुछ दिनों से? अरे अभी चार तारीख को तो एग्जाम खत्म, पांच तारीख को तो एग्जाम खत्म हुई है, आज नौ तारीख है, बीच में संडे पड़ गया था। तो भाई क्लास जब एग्जाम खत्म होती है तो दो पांच दिन का टीचर्स को भी गैप चाहिए होता है, समझे पगलेटी छोरी, समझी? अब तो अभी जस्ट चार पांच तारीख को एग्जाम खत्म हुई है, तो अभी दो चार दिन तो टीचर्स को भी अपना समय चाहिए होता है, उनकी अपनी निजी लाइफ है।
तो हर चीज को साथियों इस तरीके से समझना आपके लिए ज्यादा जरूरी है। आओ अब हम साथियों और चीजों पर यहां पर बात कर लेते हैं। अब सबसे पहले पेपर वन कैसे पढ़े और पेपर वन में क्या अंतर है, क्या माइंडसेट है, इस चीज को समझो। देखो एक बात मान लो कि पेपर वन में हमको कितने नंबर लाने चाहिए। पेपर वन में जो व्यक्ति 35 प्लस क्वेश्चन कर रहा है ठीक कर रहा है, लेकिन मेरा मानना है कि आपको कम से भी कम 40 प्लस क्वेश्चन यानी 40 से 42 क्वेश्चन करने चाहिए सही सही। जो व्यक्ति 40-42 क्वेश्चन ठीक कर रहा है पेपर वन में वो बहुत अच्छी स्थिति में है, ये मानकर चलिए। और आपका टारगेट हमेशा 40-42 क्वेश्चन ठीक करने का, आपको चाहे कुछ भी हो जाए 40-42 क्वेश्चन तो ठीक करने ही करने हैं। ये मानकर चलना है कि हमको 40-42 क्वेश्चन से तो किसी भी स्थिति में कम नहीं करना है। आइए सर, स्पीकर में भी भाई आवाज कम आ रही है क्या? कितने लोगों का आवाज कम आ रही है? कितने लोगों का आवाज कम आ रही है? आप ना, आपके मोबाइल पुराने हो गए हैं भाई साहब, आप अपने मोबाइलों को चेंज करो या फिर ईयरफोन लगाकर सुना करो, ईयरफोन लगाया करो, बार बार ये कमेंट मत किया करो आवाज कम आ रही है, डिस्टर्ब होती है क्लास। अगर आपने पेपर वन में ये मान लिया कि आपने 40 क्वेश्चन ठीक कर दिया तो 40 का मतलब हो गया 80 नंबर, ठीक है। और अगर आपने ये पेपर टू रहा हमारा, ये हमारा पेपर टू रहा, और पेपर टू में मान लो आपने 60 क्वेश्चन कर दिया, पेपर टू में कितना क्वेश्चन करोगे जो जिंदगी भर पढ़ते आ रहे हो? 60 करोगे, ज्यादा करोगे, कितना करो, 65 कर दोगे क्या? अगर मान लो कि आप 65 क्वेश्चन कर देते हो तो 65 का मतलब क्या हुआ, छह छह एक सौ बीस, एक सौ तीस नंबर, एक सौ तीस नंबर ये और 80 नंबर ये, कितना हो गया 210 नंबर। ये साथियों जेआरएफ के नंबर हैं। अगर कोई व्यक्ति 40 क्वेश्चन पेपर वन में सही कर रहा है, लगभग 65 नंबर पेपर पे, क्वेश्चन माफ करना, 65 क्वेश्चन पेपर टू में सही कर रहा है, तो उस दुनिया की कोई ताकत उसको जेआरएफ करने से नहीं रोक सकती। क्या साथियों, दुनिया की कोई ताकत उसको जेआरएफ करने से नहीं रोक सकती। इस चीज का ध्यान रखना। तो अभी से ही आपके माइंड सेटअप बनाना है कि मुझे इतना टारगेट करके चलना है। अगर आप कम की सोचोगे तो कम मिलेगा, ज्यादा की सोचोगे तो ज्यादा मिलेगा। तो तुम लंबा सोचोगे साथियों, तब जाकर साथियों आप चीजों को कवर अप कर पाओगे। ये बात का ध्यान रखना।
इसलिए आपको बहुत, ये दुनिया जंगल है, वो कहते हैं ना साथियों, कहावत है, मेरे फादर ने मुझसे एक बार बात कही थी कि जंगल में शिकारी जब शेर मारने का हथियार लेकर निकलता है ना, तो भले अगर वो शेर ना भी मार पाए लेकिन वो गीदड़ जरूर मार लेता है। अगर उसके माइंड सेट ही ऐसा है कि मुझे गीदड़ का शिकार करके लाना है, तो गीदड़ क्या, वो चींटी भी मार नहीं सकता। इसी तरीके से साथियों ये एग्जाम है, अगर आप बड़ा सोचकर तैयारी करोगे, अगर बड़ी नहीं भी मिलेगी ना तो छोटी जरूर मिल जाएगी नौकरी, और अगर आप छोटी नौकरी का ही सोचकर चलोगे तो आपको कुछ भी हाथ नहीं लग रहा। ये दुनिया जंगल से कम नहीं है, इसलिए अपने सोच बड़ी रखो और उसी के अनुसार अपने टारगेट फिक्स करो। अगर आप आपने टारगेट फिक्स कर लिया साथियों तो चीजें आपकी बहुत अच्छे से कवर हो जाएगी। गोदी में आना चाहती है, चलो गोदी में आना चाहती है, गोदी में आना चाहती है, नहीं अब ये चश्मा लेगी मेरे। हम्म, चलो बेटा चलो, चलो अब चलो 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 चलो। अरे मेरे को पहनाती है ना, पर ये चश्मा लगा के प्रॉब्लम ये है इसका। चलो जाओ अब, जाओ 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 जाओ। सॉरी गाइस, थोड़ा सा व्यवधान हो गया ईवा के चक्कर में। ईवा भी क्या करे, तो ईवा का भी हक बनता है भाई मुझ पर। ओके, तो आप एक बात मानो कि आपकी जो सोच है ना वो अगर बड़ी है ना तो हर चीज आपके लिए बेहतर होती चली जाएगी। तो सोच को हमको बड़ा रखना है। और ये जो कोर्स है साथियों, हम टारगेट लेके चलेंगे कि 40 से 42 नहीं साथियों, हम इस कोर्स में हम यहाँ पर साथियों 42 से लेकर 45 क्वेश्चन ठीक मारेंगे। कितने मारेंगे? 42 से लेकर 45 क्वेश्चन ठीक मारेंगे, तब जाकर साथियों ये काम होगा। क्या है? 45 क्वेश्चन ठीक मारेंगे, ये अपना प्रण लेकर चलते हैं। Thank you चंदा। हाँ, ये बात आप बिल्कुल मानकर चलिए कि अब इस बार हम क्या करेंगे, 45 क्वेश्चन कम से भी कम मानकर चलेंगे, इतना हमको लेना ही लेना है। अब मैं आपको एक छोटा सा रिकैप देने की कोशिश करता हूं और थोड़ा सा मैं सिलेबस से दोस्ती करवाता हूं, क्योंकि क्या है साथियों कि अगर आपको किसी भी एग्जाम में सफल होना है तो सिलेबस से दोस्ती होना बहुत जरूरी है।
उसी माइंड सेटअप के साथ आपको काम करना जरूरी है। सिलेबस से दोस्ती होना बहुत जरूरी है। इसलिए कुछ नए बच्चे हैं, कुछ पुराने बच्चे हैं, आइए सिलेबस से एक बार थोड़ा सा परिचय कर लेते हैं। अच्छा एक बात बताओ ईमानदारी से, टीचिंग एप्टीट्यूड में से पांच में से कितना क्वेश्चन करोगे बताओ मुझे? पांच में से कितना क्वेश्चन करोगे ईमानदारी से बता दो। सरल है, कितना क्वेश्चन मैं जोड़ना चाहता हूं कि आपका थॉट प्रोसेस क्या है, कितने क्वेश्चन ठीक कर दोगे आप? आपसे पूछ रहा हूं मैं आपको, कितने क्वेश्चन करोगे? पंकज कह रहे हैं सर पांच में से पांच करेंगे। सब लोग अपना अपना मत दो। तिरसा कह रही है चार करेंगे, पूनम कह रही है पांच करेंगे। देखो टीचिंग एप्टीट्यूड बहुत सरल है, लेकिन वो कहावत है ना कि ऊंट पर बैठे हुए आदमी को भी कभी-कभी कुत्ता काट सकता है। मान लेते हैं कि आप यहां पर कितने करोगे, यहां पर साथियों मैं ये मानकर चलता हूं कि आप पांच में से चार क्वेश्चन ठीक कर दोगे। क्या कर दोगे साथियों? पांच में से चार क्वेश्चन आप यहां पर ठीक कर दोगे। इधर लिख देता हूं ये पांच बटे चार, पांच में से चार क्वेश्चन आप ये ठीक कर दोगे, ठीक है। पांच में से चार क्वेश्चन ठीक है। अब एक बात बताओ, रिसर्च मैं आपको पढ़ाऊंगा, मेरा चार पांच साल से पीएचडी का अनुभव है, दुनिया भर का रिसर्च पढ़ने का पढ़ाने का अनुभव है। पिछले चार साल से मैं पढ़ा रहा हूं नेट के लिए, यूनिवर्सिटी में पढ़ा है, पढ़ाया है। आप मुझे ये बताओ रिसर्च में आप कितने ले आएंगे? आप रिसर्च में कितने क्वेश्चन ले आओगे पांच में से, बताओ मुझे। पांच में से कितने ला सकते हो? तुमको क्या लगता है, तुम्हारा खुद का माइंडसेट क्या कहता है? एक बार चीजों को इजी कर लेते हैं, सब चीजों को। नो आइडिया, कोई कह रहा है चार कर देंगे, कोई कह रहा है पांच कर देंगे। कितने कर दें? चार कर दें, तीन कर दें? तीन तो आ ही जाएंगे। सब लोग चार कह रहे हैं, कोई पांच कह रहा है, मैं तीन लिख देता हूं। हम मान के चलते हैं कि रिसर्च में आप तीन करोगे। अब आपको लग रहा हो गुरुजी चार कर देंगे रिसर्च में तो, पर मैंने तीन मान लिया है कि तुम तीन कर देना। भाई तीन तो सबके सब कर दोगे रिसर्च में, तीन तो हर कोई कर देगा, कर देगा। आगे बढ़े, ठीक। रिसर्च के बाद में साथियों आया आपका बोध। मुझे लगता है इसमें तो आप पांच में से पांच करोगे। पद्यांश आया है, वहीं आंसर छाटने हैं और वहीं लगाने हैं। कितना लिख दूं? पांच में से पांच लिख दूं? चलो एक नंबर काट लिया तुम्हारा। मैं ये मानकर चलता हूं एक गलती से तुमने गलत कर दिया और तुमने इसमें चार क्वेश्चन ठीक कर दिए। मैं ये मान रहा हूं कि गलती से एक तुमसे गलत हो गया और यहां पर हमने क्या कर दिया, चार क्वेश्चन ठीक कर दिए। ठीक, आओ इसके बाद में साथियों है संप्रेषण। ये है साथियों संप्रेषण। कितना करोगे पांच में से? संप्रेषण में कितना करोगे? पांच में से पांच फोड़ दोगे? सर क्या ही है, वही तो है, है?
हम्म, कैसे करोगे? संप्रेषण बोलकर इशारों इशारों में करोगे, कैसे करोगे? पांच में से पांच, चार बार कर दूं? चलो मान लेते हैं आप चार कर दोगे यहां पर भी। पांच में से क्या कर दोगे? चार क्वेश्चन यहां पर आराम से कर लो। गणितीय तर्क हिल गए, कितना करोगे पांच में से? डर लग गया? मेरे रहते भी डर लग गया आपको? शर्म नहीं आ रही? चलो मान लो आज की स्थिति में कितना क्वेश्चन ठीक कर दोगे आप? मैं तो आपको एक नंबर पढ़ाने वाला हूं। चलिए कितना क्वेश्चन ठीक कर दोगे? अरे चार कर दोगे क्या? तीन कर दोगे? दो तो कर दोगे, दो तो कर दोगे। चलो मैं भाई गणित में ओनली आपके दो क्वेश्चन ठीक करवा रहा हूं। आप में से सारे लोग डरे हुए हैं, मैं मानकर चलता हूं कि तुम दो ही क्वेश्चन ठीक करोगे। मैं ये मानकर चल रहा हूं कि तुम दो ही क्वेश्चन ठीक करोगे। सब लोग तीन तीन चार चार कह रहे हैं, पर मैं दो क्वेश्चन मान रहा हूं। चलो दो क्वेश्चन कर लोगे। इसके बाद में आ गया लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग में कुछ नहीं है, बहुत शानदार है लॉजिकल रीजनिंग। कितना कर लोगे? चार तीन कर लोगे आराम से। लॉजिकल रीजनिंग में तीन कर लोगे, कर लोगे तीन ईमानदारी से, तीन तो आराम से हो जाएंगे ना। चलो मान लिया। डीआई आंकड़ों की व्याख्या कितनी करोगे डीआई में से? पांच में से कितना करोगे? डीआई का बताओ कितना करोगे पांच में से? बताओ कितना करोगे पांच में से डीआई में से? तीन, दो, चलो दो मान लेते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं सर पांच करेंगे, कुछ लोग चार करें, पर मैं दो मान रहा हूं। तीन लिख दूं? चल तीन लिख देते हैं। हाँ तीन लिख देते हैं। चलो मैं बहुत शानदार पढ़ाऊंगा, चलो तीन लिख दिया डीआई में, ठीक है। अब आ गया साथ तो आई सी और टी, कितना लिखूं पांच में से बोलो, कितना लिखूं पांच में से? आईसीटी कितना लिखूं पांच में से? आईसीटी कितना लिखूं पांच में से? चार, तीन, दो, कितना लिख दूं? चार लिख दूं? चल मैं तीन ही लिख देता हूं, चार नहीं तीन लिख देता हूं, तीन लिख दिया। लोक विकास और पर्यावरण ये मेरी नजर में सबसे कठिन यूनिट है, पर यहां पर तीन नंबर में लिख रहा हूं और उच्च शिक्षा प्रणाली में चार नंबर लिख रहा हूं। अब जोड़ लें कितने हो गए, आओ अब जोड़ लेते हैं ईमानदारी से कितने क्वेश्चन आपके बैठ रहे हैं। चार टीचिंग एप्टीट्यूड के चार गिनते जाओ, चार चार और तीन सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह और दो मैथ के सत्रह, सत्रह और तीन बीस, बीस और तीन तेईस, तेईस और तीन छब्बीस, छब्बीस और तीन उनतीस, और उनतीस और चार <coughs> उनतीस और चार तैतीस। यानी कि आप साथियों पचास में से तैतीस क्वेश्चन ठीक कर रहे हो आज की डेट में। देखो माइंड सेटअप सोचना है, वो कहते हैं ना मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। अब एक बात बताओ, आप सभी को मैं लल्लन टॉप तिगड़म ट्रिक समझाता हूं। भाई आप लोग यहां पर इतने क्वेश्चन करोगे तो इतने क्वेश्चन में तुक्का भी तो मारोगे ना भाई। ये क्वेश्चन तो आप ईमानदारी से कर दोगे, लेकिन 33 के अलावा जो बाकी क्वेश्चन बच रहे हैं 17 क्वेश्चन में आप तुक्का मारोगे कि नहीं मारोगे, मुझे बताओ भाई। 33 तो आपने ईमानदारी से आपसे आते थे और आपने कर दिया, लेकिन 17 में तो तुक्का मारोगे ना। जैसे मैथ है, मैथ के 5 क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन आपसे आते थे, तीन नहीं आते थे, तो तीन में आपने तुक्का मार दिया, है ना। जैसे रिसर्च में तीन क्वेश्चन आपसे आते थे, दो नहीं आते, दो में तुक्का मार दिया। कितना तुक्का सही निकलेगा? <coughs> कितना तुक्का सही निकलेगा? सत्रह में से कितना तुक्का सही निकल जाएगा बताओ? सत्रह में से अगर तुक्का मारेंगे आप तो कितना क्वेश्चन ठीक हो जाएगा? पांच हो जाएगा क्या? सत्रह में से अगर तुक्का मारेंगे पांच क्वेश्चन ठीक हो जाएगा? तीन क्वेश्चन। अगर सत्रह क्वेश्चन में तुक्का मारेंगे तो तीन क्वेश्चन तो ठीक हो सकते हैं ना, मुझे बताओ। नेगेटिव मार्किंग है, तीन तो क्वेश्चन आ सकते हैं ना। सोचो मेरी बात, तीन क्वेश्चन में तुक्का मारा जा सकता है। सब लोग कह रहे हैं सात क्वेश्चन, नहीं नहीं तीन मान लेते। सब लोग कह रहे हैं पांच से सात क्वेश्चन तुक्का मर जाए, नहीं तीन मान लेता हूं। अगर मैंने तीन मान लिया, तीन यहां पर जोड़ दिया तो कितना हो गया? छत्तीस क्वेश्चन हो गए। अब एक बात बताओ, छत्तीस क्वेश्चन हो गए और हमको पैंतालीस में पर थोड़ा सा ही जोर लगाने की जरूरत है। अगर हमने थोड़ा सा और जोर लगा दिया ना तो अपना जो 45 क्वेश्चन का टारगेट है इजीली प्राप्त हो जाएगा। क्या लग रहा है आपको? हैं? कैसा लग रहा है? मारोगे मेरे साथ? जोर लगाओगे मेरे साथ? तैयार हो? पक्की बात?
क्या ख्याल है? एग्जाम को पास करने के लिए एक्स्ट्रा मेहनत लगेगी और वो एक्स्ट्रा मेहनत हम और आप मिलकर करेंगे। मैं करवाऊंगा आपको मिलकर वो मेहनत, एक्स्ट्रा मेहनत, एक्स्ट्रा पावर के साथ, एक्स्ट्रा जोश के साथ, हर चीज एक्स्ट्रा आपको यहां पर मिलेगी। <coughs> सर क्लास टाइम मॉर्निंग में कर दीजिए, टाइम पर हम पहले बात करेंगे, पहले जो मैं कह रहा हूं उस चीज पर बात करो कि क्या आप तैयार हैं अब कि यार अब हमको चाहिए एकदम पावरफुल पैकेज, बताइए आप। तो साथियों लंबा सफर तय नहीं करना, केवल 36 से लेकर 45 तक के सफर पर आना है। लगभग 8 या 9 क्वेश्चन ही हमको एक्स्ट्रा यहां पर बढ़ाने हैं और हर चीज अपने पॉजिटिव हो जाएगी। क्या हो जाएगी? हर चीज साथियों यहां पर पॉजिटिव हो जाएगी। अब जितने भी डाउट्स थे मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं, मुझे नहीं लगता कि अब आपके कोई डाउट होंगे। अब मैं सारी क्लास कल से शुरू करने वाला हूं और समय रहेगा साथियों आप लोगों के लिए रात 9 बजे, रात 9 पीएम क्लास का समय होने वाला। तो कल से हमारी पेपर वन की एकदम लड़ाई शुरू होने वाली है साथियों, एकदम तार्किक रूप से शुरू होने वाली है। और साथियों ये लड़ाई कैसे होगी? ये लड़ाई होगी साथियों आप लोगों के और हम लोग मिलकर इसको जीतने वाले हैं, इस जंग को जीतने वाले हैं। और शुरू करेंगे साथियों लॉजिकल रीजनिंग से, क्योंकि मैं एक ऐसा व्यक्ति हूं जो मैं चाहता हूं मैं आपको मैथ, रीजनिंग और डीआई पहले पढ़ाना चाहता हूं ताकि आपको भरपूर प्रैक्टिस में समय मिले। तो मैं रीजनिंग से शुरू करूंगा, रीजनिंग, मैथ और डीआई, ये तीन टॉपिक मैं शुरू करने जा रहा हूं। तीन टॉपिकों से शुरुआत में रीजनिंग, फिर मैथ और फिर डीआई, क्योंकि साथियों मैं ऐसे टॉपिक पढ़ाना चाहता हूं जिसमें कोई हड़बड़ी और कोई जल्दबाजी ना हो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैथ रीजनिंग मेरे सबसे फेवरेट विषय हैं। आप सभी को पता है मैं कितने प्यार से पढ़ाता हूं मैथ, रीजनिंग और डीआई आप लोगों को। तो मेरा ऐसा मानना है कि हम बहुत ही अच्छी तरीके से मैथ, रीजनिंग और डीआई पर साथियों चर्चा करेंगे। तो हम शुरुआत करने वाले हैं लॉजिकल रीजनिंग से, फिर मैथ और फिर डीआई, उसके बाद में बाकी की यूनिट्स।
ओके गाइज, तो बिल्कुल अब आपको कमर कस लेनी है रात्रि 9 बजे के लिए। और इकोनॉमिक्स वाले जितने भी छात्र हैं, साढ़े नौ बज चुके हैं, क्लास में पहुंच जाइए, तुरंत पहुंच जाइए। इकोनॉमिक्स की क्लास शुरू हो गई है आज से और लगातार पढ़िए, क्योंकि सर को वायरल हो गया था, देन अब फिर से क्लासेस हमने शुरू कर दी। पॉलिटिकल साइंस की क्लास अभी 4 तारीख को ही बंद हुई है, एक दो दिन का टीचर को गैप लेने दो, एक दो दिन में शुरू करेंगे। अरे आप थोड़ा तो शर्म किया करो ना भाई कि 4 तारीख को एग्जाम लगी है पॉलिटिकल साइंस की, 4 सितंबर को, और आज 9 सितंबर है। अभी 2-4 दिन टीचर भी अपने गांव गया है घर वालों से मिलने के लिए, तुम पुरानी क्लास देख लो जब तक। Okay, thank you so much साथियों। इकोनॉमिक्स वाले तुरंत क्लास में जाइए और ज्योग्राफी वालों की क्लास भी स्टार्ट होने वाली है बहुत जल्द। Thank you, thank you, thank you.